अब जी लग जाएगी एक साथ हाँ यह आपको कुरे परिवार को लगाना है तनाओ का मूल कारण है द्वंदता सामंजस नहीं बन पा रहा है हम उसके लिए विधी आपको धाम से कर देंगे कबस भी धाम से मिलेगा मंगल की पेशी करिए पहले हम दो जैश्विरांबिया पह जिस दिन टोकर नमबर वित्रित होता है उस दिन 20 से 25 जार लोग जाते हैं मंगलवार को भी 8 से 10 जार भक्त 12 जार 15 जार भक्त पहुंचते हैं तो अब सबसे हमारा मिल पाना असम्मव है हम 24 गंटा भी बैठ रहे हैं फिर भी नहीं हो पाता है तो ये उपाय पुझ जार बतला देते हैं यहां पर तो अर्जी लगेगी इस लगेगी गर पर आपको एक लाल रंग के कपड़े में नारियल बांद के लखना है पांच लौंग रखनी है जो आपका मनोरत है उस मनोरत को यानि मनो कामना को तीन बार बोलना है ज्यान से सुने एक लाल लंग का पूजा मंदिर में रख देना है अगर आपकी अर्जी सुईकार हो जाएगी तो सपने में लगातार दो दिन बंदर दिखाई देंगे एक दिन नहीं एक दिन तो भ्रहम हो सकता है इसलिए लगातार किसी भी सदस्य को अर्जी की सुईकारता पर ये प्रतक्ष प्रमाड कई देश में भी नहीं, USA, कनाडा, नेपाल, ऐस्टेलिया, आदी देशों में जो बागेश और बाLा जी के कृपा पात्र हैं जो मानते हैं, सुर्थासे, क्योंकि बाला जी की तरंग ब्यक्ति से नहीं मिलती है, बाला जी की करपा दीरंदर कृष्ण माराज से मिलने से नहीं होती है बाला जी की करपा बागे सुर्धाम जाने से होती है और बालतों पर करपा करने के लिए कहीं न कहीं बैठे हैं कहीं मेंदी पुर बाला जी के रूप में हैं तो कहीं साला सर बाला तो कहीं संकट भंजन बाला जी के रूप में तो कहीं बागे सुर्भाम बाला जी के रूप में अब लोग पुर्शन करते हैं आप अई के धाम क्यों जाएं मतलब कई लोग ताना दे करके हम अपने अंगरना चले जाएं परिकमा की जगह एक सो आठ लगा लें पेशी होता ही से ना सुईकार हो जाएं बागे सुर्भाम क्यों जाएं बात बिल्कुल सही है हवा तो सब जगे है टाइर पंचर हो जाए रोट पे अब तुम टाइर हां खोल के बैठ जाओ आजा हवा भरजा आजा हवा भरजा आजा हवा भरजा भरजे है का नहीं भरेगी आपको विशेस दुकान पर जाना पड़ेगा विशेस यंत्र द्वारा हवा भरेगी उसी प्रकार बागे सुर्धाम बाला जी सब जगए हैं बाला जी सब जगह हैं पर एक विशेस इस्थान पर जाना पड़ता है विशेस विधान करना पड़ता है उस इस्थान का नाम है बागे सुर्धाम उस विधान का नाम है बागे सुर्धाम की अरजी इस बिधान को आप करेंगे तो निश्चित सफल हो वेंगे मन में आप इस बिधान को करें अब हम दोहराते आप सबकी एक्षा तरजी लगाते छमा प्रारतियां आप बड़ी आसा आप एक्षा से बैठे रहे पर पीट से ही आसिरबाद जो जिस भामना के साथ यहां पर आया बाला जी करवें पेसी आप करना सुरू करदो आज से ही वो आप सब की मनुरत पूर्ण हो ये आसिरबाद है खुब आसिरबाद आप सब ही को है बाला जी ऐसी करपा करें पहले मुठी बांग कहिए हे बागेशुर बाला जी हे सन्यासी बाबा हे गुर्देव भगवान हे स्रिशिता राम जी सरकार हम पर क्रपा करो हम पर दया करो हमारी अरजी सन्यासी बाबा बागेशुर बाला जी महराज सुईकार करो हमारे उपर अथवा हमारे घर में जो भी भूत बाधा, प्रेत बाधा, तंत्र बाधा का प्रभाव हो, उसे हटावें, हमारे रोग, शंकट का निवारण करें, आपके धाम की जय हो, आपकी जय हो, हम आजीवन परियंत, आपके चरणों से जुड़े रहेंगे, धाम बागे सुर पर आते रहेंगे, हम यह बचन देते हैं, परंतु हम पर क्रपा करो, हमारी अर्जु शुन, अपनी मर्जी करो, यह सन्यासी बाबा, जो भी संकट हो, उसे मंगल की पेशी में काटो, हम आपकी शरण में हैं, जो भक्तियां आप अब राजमान है, मनी मन अपने प्रिशनों को तीन बार दोराएंगे, ऐसी माननता है, बागे सुर धाम की और बात सत्य है, पूझपात सत्य गुरु शन्यासी बाबा के पास में 46,000 सेना है, एक साथ पूरी सेना आपके मनों भाव की अरजी को पकड़ करके, बागे सुर बाला जी के चरणों में रख देवेंगे, इसलिए मन ही मन बड़े सुद्धा और भाव से सन्यासी बाबा का उबागे सुर ब अम अम शन्यासी बाबा कुर देवगवान शरी बागे सुर बाला जी महराज सुर धिशु कड़ बागवान कृपा करें आप सबके अरजी तच्छन शुन करके आपके सबके उपर की अलाय बलाय भूत बादा कुने बारन करें आज से ही सबको लाब होगे आज से ही स्री बागेश्वर बाला जी की शब पर कृपा होगे है अब है आशिरबाद देवे और अरजी को सुईकार है हे प्रभू हे गुर्देव सन्यासी बाबा हे है अरजी सुईकार करो हम आपके धाम आएंगे हम पर कृपा करो दाइने हाथ की मुठी का साथ बार सीधा उतारा करना है अपने सिर के उपर शे एक शान और ऐसे बाला जी की तरफ छोड़ देना है बाएंगे हाथ की मुठी का उल्टा